प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज के हिंदी समाचारों में आप सभी का स्वागत है। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL अध्यक्ष ने बावनवीं वार्षिक आम बैठक में कहा कि SAIL हमेशा आगे रहने का प्रयास करता रहेगा। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में राजभाषा पखवाड़ा के उपलक्ष्य में भव्य पुरस्कार वितरण समारोह का आयोजन। और SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में सुरक्षा स्मारकों के साथ बंजर भूमि भी सुंदर उद्यान में रूपांतरित। अब समाचार विस्तार से। Steel authority of India limited SAIL ने आज नई दिल्ली के लोधी रोड स्थित कंपनी मुख्यालय में अपनी बावनवीं वार्षिक आम बैठक एजीएम आयोजित की। SAIL के अध्यक्ष श्री अमरेंदु प्रकाश ने वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से आयोजित बैठक में शेयरधारकों को संबोधित किया। कंपनी के शेयरधारकों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, पिछले वर्ष के प्रदर्शन पर विचार करना और भविष्य की ओर देखना मेरे इस विश्वास को पुष्ट करता है कि एक संगठन के रूप में हम नंबर एक यानी अपने उद्योग में सर्वश्रेष्ठ बनने की आकांक्षा रख सकते हैं। उन्होंने कहा कि दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत के ध्येय के साथ देश के सामाजिक, डिजिटल और भौतिक बुनियादी ढांचे को बदलने के लिए भारत सरकार के निरंतर प्रयास ने देश के सभी क्षेत्रों में स्टील की मांग को बढ़ावा दिया है। उन्होंने वित्त वर्ष तेईस चौबीस के दौरान SAIL के प्रदर्शन का संक्षिप्त विवरण दिया और कहा कि SAIL ने वित्त वर्ष 24 के दौरान क्रमशः 20.5 मिलियन टन एमटी, 19.2.4 एमटी और 18.44 MT hot metal, crude steel और सेलेबल स्टील का उत्पादन करके नए मानक स्थापित किए, जो पिछले वर्ष की तुलना में क्रमशः 5.6 प्रतिशत, पाँच दशमलव दो प्रतिशत और छः दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज किया है। उन्होंने बताया कि कंपनी ने वित्त वर्ष 24 के दौरान एक लाख चार हजार पाँच सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का सर्वश्रेष्ठ बिक्री कारोबार हासिल किया। उन्होंने कहा कि SAIL क्षमता उपयोग को अधिकतम करने और ग्राहकों को सर्वोत्तम मूल्य प्रदान करने जैसे दो केंद्रित क्षेत्रों में उत्कृष्टता हासिल करने की राह पर है। उन्होंने कहा, SAIL हितधारकों के साथ जुड़ना, परिसंपत्ति उपयोग में सुधार करना और सक्रिय रूप से वक्र के साथ आगे रहना जारी रखेगा।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP द्वारा ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग के गोपबंधु सभागार में राजभाषा पखवाड़ा के तहत 26 सितंबर 2024 को भव्य पुरस्कार वितरण समारोह का आयोजन किया गया। RSP के कार्यपालक निदेशक संकार्य श्री एस आर सूर्यवंशी ने बतौर मुख्य अतिथि समारोह की अध्यक्षता की। कार्यपालक निदेशक मानव संसाधन सह अतिरिक्त प्रभार कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री तरुण मिश्र और कार्यपालक निदेशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया सम्मानित अतिथि थे, जबकि सुप्रसिद्ध लेखक और विद्वान श्री संगीत वर्मा मुख्य वक्ता थे। इस अवसर पर कई मुख्य महाप्रबंधक, वरिष्ठ अधिकारी, कर्मचारी और पुरस्कार विजेता उपस्थित थे। अपने संबोधन में श्री सूर्यवंशी ने राजभाषा के महत्व पर विस्तार से प्रकाश डाला और इसके प्रचार प्रसार के प्रति RSP की प्रतिबद्धता दोहराई। उन्होंने आधिकारिक उपयोग में हिंदी को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल उपकरणों के उपयोग को भी प्रोत्साहित किया। विज्ञान और भाषा के बीच जटिल संबंधों के समानता को दर्शाते हुए श्री संगीत वर्मा ने अपने विचारोत्तेजक भाषण में मानव जाति के विकास और उन्नति में भाषाओं की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल दिया। उन्होंने अन्य भाषाओं के उत्कर्ष के लिए आधार के रूप में कार्य करते हुए एक समावेशी भाषा के रूप में हिंदी की भूमिका पर भी विस्तार से प्रकाश डाला। इससे पहले माननीय केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह और SAIL अध्यक्ष श्री अमरेंदु प्रकाश के संदेशों का पठन क्रमशः वरिष्ठ प्रबंधक आरसीएल सुश्री खुशबू मिश्रा और सहायक प्रबंधक अग्नि सेवाएं श्री शाहबाज ठाकुर द्वारा किया गया। श्री सूर्यवंशी, श्री मिश्र और श्री बेहुरिया ने राजभाषा पखवाड़े के अवसर पर कर्मचारियों, ठेका श्रमिकों और स्कूली छात्रों के बीच पूर्वायोजित विभिन्न प्रतियोगिताओं के पुरस्कार प्रदान किए। इस अवसर पर RSTV में कविता पाठ में अपनी स्वरचित कविता सुनाने वाले कवियों को भी सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में सौ से अधिक लोगों को पुरस्कृत किया गया। राजभाषा के सर्वश्रेष्ठ कार्यान्वयन के लिए राजभाषा ट्रॉफी सिलिकॉन स्टील मिल को प्रदान की गई, जिसे मुख्य महाप्रबंधक एचएसएम और ऑक्सिलरी श्री सुब्रत कुमार, महाप्रबंधक प्रभारी एसएसएम श्री सीआर मिश्रा और उनकी टीम ने ग्रहण किया। समारोह के दौरान श्री सूर्यवंशी ने ओडिया हिंदी द्विभाषी पत्रिका ई इस्पात दर्पण 2024 का विमोचन किया। कार्यक्रम की शुरुआत राष्ट्रगान के साथ हुई, जिसके बाद गणमान्यों द्वारा दीप प्रज्वलित किया गया। प्रसिद्ध गायक श्री विनय महंती ने आह्वान गीत प्रस्तुत किया। महाप्रबंधक जनसंपर्क एवं संचार मुख्य सुश्री अर्चना शतपथी ने स्वागत भाषण दिया और राजभाषा के प्रचार प्रसार के लिए की गई प्रमुख गतिविधियों पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम का समापन सहायक महाप्रबंधक जनसंपर्क राजभाषा सुश्री लोलाती टोप्पो के धन्यवाद ज्ञापन के साथ हुआ। सहायक प्रबंधक जनसंपर्क श्री जयदेव मजुमदार ने समारोह का मंच संचालन किया। इस कार्यक्रम का आयोजन RSP के जनसंपर्क राजभाषा टीम द्वारा किया गया।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP के कार्यपालक निदेशक संकार्य भवन के सामने अपशिष्ट पदार्थों को फेंकने के लिए उपयोग किए जाने वाले बंजर भूमि के एक टुकड़े को एक सुंदर उद्यान में बदल दिया गया है। 24 सितंबर 2024 को RSP के कार्यपालक निदेशक संकार्य श्री एस आर सूर्यवंशी ने वृद्धिम नामक एक नए उद्यान का उद्घाटन किया। इस अवसर पर कई मुख्य महाप्रबंधक गण, वरिष्ठ अधिकारी और बड़ी संख्या में कर्मचारी उपस्थित थे। सिविल इंजीनियरिंग सेवा विभाग ने विद्युत वितरण, शॉप्स, मरम्मत और निर्माण, यांत्रिक सामग्री पुनर्प्राप्ति विभाग और फील्ड मशीनरी रखरखाव विभागों के सक्षम सहयोग के साथ परिवेश को सुंदर बनाने के लिए क्षेत्र को इन हाउस संसाधनों का उपयोग कर विकसित किया गया। उद्यान की खासियत उसकी सजावटी रोशनी, कलाकृति, पेंटिंग, सुंदर पक्का रास्ता और बड़े छोटे पौधों से भरी हरियाली इसके समग्र आकर्षण को बढ़ाता हुआ नजर आता है। उद्यान का दूसरा भाग ज़ीरोइंग फॉर ज़ीरो हार्म सौंदर्यपूर्ण ढंग से डिजाइन किए गए स्मारक हैं, जो सुरक्षा के प्रति RSP की प्रतिबद्धता का प्रतीक हैं। तीन स्मारकों की अनियमित बाहरी सतह अप्रत्याशित तत्वों का प्रतिनिधित्व करती है, अर्थात क्रमशः जोखिम कारक, प्राकृतिक आपदा और दंभ। तीन स्मारकों के अंदर के सही वृत्त क्रमशः शीर्ष प्रबंधन, प्रबंधकों और कर्मचारियों की इच्छा शक्ति, ज्ञान और अभ्यास का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिससे पूर्व में उल्लिखित अप्रत्याशित तत्वों, जोखिम कारक, प्राकृतिक आपदा और दम पर काबू पाने के लिए सुरक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता देने के कारण हमारे दृढ़ संकल्प का प्रतीक है। कार्यपालक निदेशक संकार्य ने अन्य गणमान्य व्यक्तियों के साथ नवविकसित उद्यान का चक्कर लगाया और कर्मी समूह के प्रयासों की सराहना की। सिविल इंजीनियरिंग सर्विसेज के महाप्रबंधक प्रभारी श्री पवन गुप्ता के नेतृत्व में सीईएस टीम ने पूरे कार्यक्रम का समन्वयन किया। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।